Friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं radhika jeweltech के बारे में। radhika jeweltech के करंटली हम डेली चार्ट पर हैं। मैंने आपको ऑलरेडी इस पर वीडियो दिया हुआ है, I think in levels के आसपास, कि अब यहाँ से फ्रेश बाइंग के लिए मत प्लान करिएगा। पहला ब्रेकआउट दिया था करीब एटी रुपीज़ के आसपास, सेकंड ब्रेकआउट यहाँ पर दिया है करीब 115 के आसपास, और थर्ड ब्रेकआउट ये वाला लेवल था। तो यहीं पर मैंने आपको वीडियो कहा था, वीडियो देकर कि आप गलती से भी इसमें बाइंग के लिए मत प्लान करिएगा, आपको कभी भी सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है, जिसमें, अ, 160 का लेवल हो गया और 200 का लेवल, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इनमें से किसी भी एक लेवल से आपको सेलिंग बहुत ईजिली देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पर बाइंग करते हैं तो ट्रैप होंगे और फिर लॉस आपको बहुत ज़्यादा हो सकता है। वहां से अगर आप देखो करीब 158 के लेवल से सेलिंग आना स्टार्ट हुआ, तब मैंने फिर से आपको वीडियो दिया कि आप देखोगे मोमेंटम शिफ्ट होना स्टार्ट हो गया है। एम पैटर्न ऑलरेडी इसने बना लिया है डेली चार्ट पर, बहुत स्मॉल, अ, टाइम फ्रेम में, मतलब डायरेक्टली डेली कैंडल्स में है यहाँ पर। तो हो सकता है कि एक बार सेलिंग आए, फिर बाउंस हो और फिर सेलिंग हो। तो यहाँ पर जब बाउंस हुआ तभी मैंने वीडियो दिया है। अभी अगर आप देखोगे तो परफेक्टली आपको चार्ट पैटर्न दिख रहा है, तो हो सकता है कि आपको मिनिमम 120 का लेवल अभी देखने के लिए मिल जाए। 120 का लेवल जब भी ब्रेकडाउन करके निकलेगा तो हम डायरेक्टली हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में जाने वाले हैं। तो गलती से भी होप में मत रहिएगा, ठीक है, कि रिवर्स कर जाएगा या ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। आप अगर ऑलरेडी टॉप से बाय करके बैठे हो तो अभी फिलहाल की कंडीशन में आप करीब 20% के आसपास लॉस में, eighty, uh, fifteen to twenty percent, ठीक है, और इस लेवल पर आएगा तो करीब 25% लॉस में होने वाले हैं। अगर गलती से भी यहाँ से बाउंस नहीं किया, क्या फिर आप एग्जिट कर पाओगे? ये चीज़ सोचिएगा, उसके बाद ही कभी भी प्लान करिएगा कुछ भी। फिलहाल बाय ऑन डिप नहीं होने वाला है स्टॉक, ये तो ये गलती में मत रहिएगा, ठीक है। जो लोग बोल रहे हैं यहाँ पर कि बाय ऑन डिप कर सकते हैं, देखिए बाय ऑन डिप होता है बुल, अ, बुल मार्केट में, अप ट्रेंड वाले मार्केट में, ये सेलिंग ट्रेंड मार्केट अभी दिख सकता है। तो अगर 120 का लेवल ब्रेक हो तो फिर तो गलती से भी इसको मिड टर्म के लिए भी होल्ड मत करना, क्योंकि स्टॉक शॉर्ट टर्म और मिड टर्म दोनों के लिए नेगेटिव चला जाएगा। यहाँ पर 25% का लेवल है, अगर इसका ब्रेकडाउन किया और 100 के लेवल तक आया तो करीब 30-35% नेगेटिव होगा, जो कि शॉर्ट टर्म में रिकवरी करना बहुत डिफिकल्ट होगा। प्रीवियस टाइम में अगर आप देखोगे तो इसको रिकवर करने में या दोबारा मोमेंटम देने में इतना टाइम लगा था, जो कि करीब 7-8 महीने का टाइम फ्रेम है, ठीक है। तो फिर शॉर्ट टर्म से आप मिड टर्म की तरफ शिफ्ट हो जाओगे और मिड टर्म से लॉन्ग टर्म की तरफ अगर गलती से भी छो-, अ, थोड़ा भी ज़्यादा वहां पर करेक्शन आया। फिलहाल स्टॉक नेगेटिव है, जो मैंने पहले से आपको अपडेट किया हुआ है जब बाइंग के लिए जा रहा था तब से, तो इस चीज़ को याद रखिएगा, लेवल्स का इंपॉर्टेंस है और ये लेवल्स आने वाले टाइम में वर्क करने वाले हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.